समाजवादी पाटी ने उत्तर प्रदेश में बिजली के लिए बहुत सारे बड़े पावर हाउस बनवाए लेकिन ये उत्तर प्रदेश शासन तो कोईला होता है उस कोईले की दलाली में इतने हाथ काने के लिए कि आज बिजली उत्पादन के लिए कोईला तक नहीं बचाए सरकार पर जमकर बरसे सपानिता बबबुर्ग जिला पिरबगता हैदर अली हैदर अली ने कहा जिस तरीके से प्रदेश में बिजली की किल्ला चल रही है उसे ये मालूम होता है कि प्रदेश में भाजपा सरकार पूरी तरीके से अपनी मनवानी कर रही है सपा के पूर जिला पिरबगता हैदर अली ने सरकार पर हमला बोलते हुए कहा सरकार बिजली बिवस्ता को दोस्त नहीं करवा पा रही है समाजबादी पाटी ने ना जाने कितने पाबर हाउस बन बाए जिससे परदेश के लोगों को रहाद मिल सके हैदर अली ने हमला बोलते हुए सरकार को ये भी कहा सरकार जो कोयला होता है उस कोयले की दलाली में हाथ काली कर रही है बिजली उत्पादन के लिए कोयला तक नहीं बचा है गैस पर दाम बलते जा रहा है जिससे आम आदमी गैस नहीं खरीद पा रहा है डीजल और पेटरोल के दाम आसमान को चूँ रहे देता है मगर इन लोगों को पूरी बिजली भी मोहिया नहीं कराई जाती हमला बोलते हुए हैदर लेली ने कहा आने बाले चुनाओं में यही गरीब और यही मजदूर भारती जंदा पार्टी को सबक से काने का काम करेगा और बोर्ड की चोड़ देगा और इनकी इंट से इं पिल की रौनक बढ़ाई जिहां दोस्तों तस्वीरों में दिख रहे इस नौजबान और समझ बादी पार्टी की युवा नेता का नाम है हैदर लेली जो हाल में ही कोरोना बारत जैसी घातक बीमारी से जंग जीत कर बापस लोटे हैं मगर आज भी इनकी आबाज में वो द टीबी में रियाज गुड़वन सारी के साथ ये बहुत सारे बड़े पाओ हाओज बन वाए लेकिन ये उतने प्रेश फ्लस ये जो कोल्स आज उगा हैं अजो गहेडिया है वह आथ आ लुप बिल देते हैं किसान नौजवान गरीब मजलूम पूरा बिल देते हैं लेकिन बिजली हमें पूरी नहीं पाती है अब आरे वाले चुनाव में यही गरीब मजलूम और किसान मिलकर इस सरकार को वोट की चोट देंगे और इनकी हीड से हीड बजाने का कारिये करें किसान अंदोलन को कुचलने के लिए और उनको आतिक रुप से चोट देने के लिए डिजल इतना महनत किया जा रहा है ताकि किसान अपनी फसल की जो लागत है वो भी उसको ना मिलता है और किसानों की तो यह सरकार बहुत पहले सी दुश्मन है यह सिध हो चुका है आप खोजेगी युवाग लेता है और कई सालों से हम सफा से जुड़े हुए है युवाग को क्या संदेश देने चाहते हैं युवाग को मैं यही संदेश दुनगा कि इस सरकार को खाल फिके और युवाग संबान के लिए राजनीती करें और अपने संबान से समझोता ना देश के संदेने का पिलए इस सरकार को जिसने राष्ट यहाय करके सता है उतों को खाल फिक तर अपने राश को बचाने का मदेन रहत बश्रांट को है को